आज के इस वीडियो में हम लोग भारत के एक इंपॉर्टेंट प्लेटू Karnataka Plateau यानी कर्नाटक के पठार की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातों को जानने का प्रयास करेंगे जो आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। तो जिसमें हम जानेंगे आज कि कर्नाटक का पठार कहाँ है, इसका formation कैसे हुआ, यहाँ किस तरीके की मिट्टी पाई जाती है, किस तरीके की इधर पास फसलें होती हैं, कौन-कौन सी यहाँ पर Major rivers हैं, कौन-कौन से यहाँ पास मिनरल्स पाए जाते हैं। तो सबसे पहले तो हम यही जानते हैं कि जो Karnataka Plateau है वो इंडिया के मैप में कहाँ पास लोकेटेड है। तो आप यहाँ पास देखें महाराष्ट्र वाले एरिया में यहाँ पास है डेक्कन प्लेटू, और डेक्कन प्लेटू के ही नीचे जो ये पूरा प्लेटू है कर्नाटक वाले रीजन में, ये वाला एरिया ही कहलाता है Karnataka Plateau. तो आप देखें जो ये Karnataka Plateau है ये साउथ ऑफ डेक्कन प्लेटू है और ये कर्नल वर्ड से डिराइव हुआ है जिसका मीनिंग होता है लैंड ऑफ ब्लैक सॉइल। मतलब आप कह सकते हैं कि जो ये Karnataka Plateau है इस पूरे एरिया में यहाँ पास पर्याप्त मात्रा में काली मिट्टी पाई जाती है और आप जानते हैं कि जो काली मिट्टी है वो कपास की खेती के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त मानी जाती है। इसलिए डेक्कन प्लेटू के साथ साथ Karnataka Plateau में भी कपास की पर्याप्त मात्रा में यहाँ पास खेती आपको देखने को मिल जाएगी। अब यदि हम कुछ और बात यहाँ की करें तो आप समझिए ये बेसिकली वॉल्केनिक लावा से बना हुआ है। मतलब जो ये ब्लैक सॉइल बेसाल्टिक लावा ही धीरे धीरे डिपॉजिट होते गया और आज के डेट में एक प्लेटू बन गया है और इस प्लेटू को हम मैसूर प्लेटू के नाम से भी जानते हैं। और जब हम इस प्लेटू के कुल एरिया की बात करें तो इसका कुल एरिया है एक लाख नवासी हजार स्क्वायर किलोमीटर। और यदि हम बात करें Karnataka Plateau की एवरेज एलिवेशन की तो वो है आठ सौ मीटर। मतलब यहाँ की जो औसत ऊंचाई है वो आठ सौ मीटर है। लेकिन आपको समझना होगा कि यदि हम Karnataka Plateau में वेस्ट टू ईस्ट की तरफ मूव करेंगे तो धीरे-धीरे हाइट लगातार घटने लगती है। मतलब वेस्टर्न साइड में Karnataka Plateau हायर है और ईस्टर्न साइड में थोड़ा लोअर है। तो जो उठा हुआ हिस्सा है उसको हम बोलते हैं मालनद और जो लोअर पोर्शन है उसको हम बोलते हैं मैदान, मतलब प्लेन एरिया। तो आप देखें जो ये ग्रीन कलर से देखने को मिलेगा ये वाला, ये बेसिकली लोअर पोर्शन है जिसको हम बोलते हैं मैदान, और बाकी जो पोर्शन है ये ऊंचा है इसको हम बोलते हैं मालनद। अब यदि हम इसकी हाईएस्ट पीक की बात करें तो वो है मुलानगिरी, जिसकी कुल हाइट है उन्नीस सौ तेईस मीटर और ये है यहाँ पास बाबा बुदन हिल्स में। और यदि हम Karnataka Plateau के कुछ सराउंडिंग रीजन्स की बात करें तो आप देखें वेस्टर्न में आपको वेस्टर्न घाट्स देखने को मिल जाएंगे, ईस्टर्न में आपको ईस्टर्न घाट देखने को मिल जाएंगे और नॉर्थ में तो मैंने बताया ये पूरा डेक्कन प्लेटू सराउंड इसको करता ही है। और ये दोनों वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट की जो पहाड़ियां हैं ये नीलगिरी हिल्स में मिल जाती हैं। और जो नीलगिरी हिल्स ये, ये एक तरीके से आप कह सकते हैं Karnataka Plateau का साउदर्न मोस्ट एक्सटेंशन भी माना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं Karnataka Plateau की कुछ इंपॉर्टेंट rivers की। तो यदि हम इसकी इंपॉर्टेंट rivers की बात करें तो उसमें आपको गोदावरी रिवर देखने को मिल जाएगी, कृष्णा है, भीमा रिवर है, इसके अलावा तुंगभद्रा रिवर हो गई, पेन्नेर रिवर है, कावेरी रिवर है, इसके अलावा यहाँ पास एक शरावती रिवर भी है। तो ये यहाँ की इंपॉर्टेंट rivers हैं और इनके माध्यम से पर्याप्त मात्रा में खेती होती रहती है। लेकिन आपको समझना होगा कि Karnataka Plateau जो है ये वेस्टर्न घाट के जनरली वेस्ट में सिचुएटेड है और इंडियन जो मानसून है वो इस तरीके से आता है, जिसकी डायरेक्शन होती है south west to north east. इसलिए वेस्टर्न घाट के वेस्ट में ज़्यादा रेनफॉल हो पाती है, इस तरफ रेनफॉल नहीं हो पाती। तो आप समझिए Karnataka Plateau जो है वो रेन शैडो एरिया भी माना जाता है और कम रेनफॉल होने के कारण ही यहाँ पास आपको पर्याप्त मात्रा में तालाब देखने को मिल जाएंगे। इसलिए आप कह सकते हैं कि खेती के लिए यहाँ पर यहाँ के लोग काफ़ी हद तक टैंक इरिगेशन के लिए भी निर्भर रहते हैं। और यदि हम इधर की इंपॉर्टेंट क्रॉप्स की बात करें तो वो कॉटन है, क्योंकि ये ब्लैक सॉइल वाला एरिया है। कॉफ़ी पर्याप्त मात्रा में होती है यहाँ पास बाबा बुदन हिल्स में। इसके अलावा राइस कल्टीवेशन होता है, टोबैको हो गया, कोकोनट और कार्डमम। और मैंने अभी बताया कि वेस्ट टू ईस्ट जाने में रेनफॉल घटती है, इसलिए आपको इस वाले एरिया में वेस्टर्न घाट के पास आपको बहुत से एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिल जाएंगे, मतलब जो सदाबहार रहते हैं, मतलब हरे भरे हमेशा रहेंगे। और बाकी जैसे जब हम ईस्ट वर्ल्ड आएंगे इस तरफ, तो यहाँ पे आपको डेसिडियस फॉरेस्ट भी देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में चंदन की लकड़ी पाई जाती है, जिसको दुनिया के कई देशों में एक्सपोर्ट भी किया जाता है। इसके अलावा इधर पर टीक के भी पर्याप्त मात्रा में पेड़ पाए जाते हैं। और यदि हम बात करें यहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स की, तो इस एरिया में आयरन भी पर्याप्त मात्रा में है और गोल्ड भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। तो यदि आप देखें जो आयरन ओर है वो बाबा बुदन हिल्स में पाया जाता है, खासकर चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर और जो बेल्लारी बेल्ट है वो आयरन ओर के लिए फेमस है। और यदि हम बात करें गोल्ड की, तो ये पाया जाता है Kolar gold field में। लेकिन Karnataka Plateau में यहाँ पास आपको कोयला बहुत ही कम देखने को मिलेगा, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी के लिए ज़्यादातर Karnataka Plateau हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पर निर्भर है, क्योंकि आप देखिए इधर पर बहुत सी rivers हैं, तो इन पर डैम बनाकर यहाँ पास इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन किया जाता है।